नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो का टॉपिक है केंद्र सरकार की सभी प्रमुख योजनाएं। तो इस टॉपिक के current affairs के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सभी को उनकी इंपॉर्टेंट इमेजेस के साथ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के साथ आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आज का यह वीडियो होने वाला है मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। साथियों इसी के साथ करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पारंपरिक कारीगरों और शिल्पकारों के लिए 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है डी, पीएम विश्वकर्मा योजना को। यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। शुभांकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 सितंबर 2023 को विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर इस योजना को नई दिल्ली में शुरू किया है। केंद्र सरकार विश्वकर्मा योजना के तहत कारीगरों को ऋण पर 8% की सब्सिडी प्रदान करेगी, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के समुद्र तट पर मैंग्रोव वृक्षारोपण की सुविधा प्रदान करने के लिए 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है सी, मिष्टी योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामसर स्थलों के संरक्षण लिए 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है ए, अमृत धरोहर योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। शुभांकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 जून 2023 विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर इस योजना को शुरू किया था। योजना की अवधि अगले 3 वर्षों तक है, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण संरक्षण और मवेशी के गोबर के प्रबंधन के लिए केंद्र सरकार ने 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है सी, गोवर्धन योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। गोवर्धन इसका फुल फॉर्म होता है galvanising organic bio agro resources. Shubhankar Bharat के पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली ने 1 फरवरी 2018 को बजट पेश करने के दौरान गोवर्धन योजना को शुरू करने की घोषणा की थी, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2 करोड़ महिलाओं को आत्मनिर्भर एवं सशक्त बनाने के लिए केंद्र सरकार ने 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है ए, लखपति दीदी योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है।
इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। शुभांकर लखपति दीदी योजना की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2023 स्वतंत्रता दिवस को लाल किले नई दिल्ली से की है। यह योजना ग्रामीण विकास विभाग के अधीन है, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने वैकल्पिक उर्वरकों को बढ़ावा देने और रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग को कम करने के लिए 2023 में किस योजना को मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर है बी, पीएम प्रणाम योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापारियों के एकाधिकार को तोड़ने के लिए कृषि मंत्रालय ने वर्ष 2023 में किस योजना को शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है डी, पीएम किसान भाई योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने अनुपालन में सुधार करने के लिए वर्ष 2023 में किस चालान प्रोत्साहन योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है ए, मेरा बिल मेरा अधिकार योजना। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पसंख्यक समुदायों से संबंधित अभ्यर्थियों को निःशुल्क कोचिंग प्रदान करने के लिए अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है बी, नया सवेरा। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में व्यवसाय बढ़ाने और मेगा पार्क विकसित करने के लिए केंद्र सरकार ने वर्ष 2023 में सात राज्यों में किस योजना को शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है सी, पीएम मित्र योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। पीएम मित्रा, इसका फुल फॉर्म होता है PM mega integrated textile region and apparel parks. इस योजना के अंतर्गत इन सात राज्यों कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में सात इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल पार्क का निर्माण किया जाएगा। यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति श्रेणी के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए केंद्र सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय ने 2022 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है सी, श्रेष्ठ योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। वीडियो अच्छा लगे तो साथियों सब्सक्राइब जरूर करिए। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च शिक्षा संस्थानों को रणनीति वित्त पोषण प्रदान करने के लिए केंद्र सरकार ने वर्ष 2023 में किस अभियान को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है बी, पीएम उषा अभियान। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में इलेक्ट्रिक बस सेवा को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने वर्ष 2023 में किस परियोजना को मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर है ए, पीएम ई बस सेवा। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्यान्न भंडारण क्षमता का विस्तार करने के लिए दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारण योजना किस देश ने शुरू की है? तो इसका राइट आंसर है बी, भारत ने। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 31 अक्टूबर 2023 को राष्ट्रीय एकता दिवस पर भारत के युवाओं के लिए किस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है ए, मेरा युवा भारत, वाई एम भारत। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने दुष्कर्म पीड़ित नाबालिगों के लिए वर्ष 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है डी, मिशन वात्सल्य योजना। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने चीन सीमा से लगे भारत के उत्तरी सीमावर्ती गांवों के समग्र विकास करने के लिए वर्ष 2023 में किस कार्यक्रम को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है बी, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए केंद्र सरकार ने वर्ष 2023 में किस योजना को शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है डी, महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूलों को विकसित व उन्नत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने सितंबर 2022 में किस योजना को शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर है ए, पीएम श्री स्कूल योजना। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। पीएम श्री इसका फुल फॉर्म होता है PM school for rising India. शुभांकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 सितंबर 2022 को शिक्षक दिवस के अवसर पर यह योजना शुरू की थी। यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने सीवर और सेप्टिक टैंक की सफाई के लिए वर्ष 2022 में किस योजना को शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर है बी, नमस्ते योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लड़कियों के लिए कल्याणकारी सेवाओं में सुधार करने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने जनवरी 2015 में किस योजना को शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर है डी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने छोटे उद्यमों को आसानी से लोन उपलब्ध करवाने लिए अप्रैल 2015 में किस योजना को शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर है भी प्रधानमंत्री मुद्रा योजना को। यहाँ इसका एक लोगो भी दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के कारण प्रत्येक नागरिक तक राशन की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए केंद्र सरकार ने मार्च 2020 में किस योजना को शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर है ए, पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना को। यहाँ इसकी एक इमेज भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक रूप से कमजोर लोगों तक बुनियादी स्वास्थ्य सुविधाओं को पहुंचाने के लिए केंद्र सरकार ने सितंबर 2018 में कौन सी योजना शुरू की थी? तो इसका राइट आंसर है बी, आयुष्मान भारत योजना। यहाँ इसका एक लोगो भी दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के 100 शहरों को स्मार्ट शहर में बदलने के लिए केंद्र सरकार ने जून 2015 में किस मिशन को शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर है बी, स्मार्ट सिटी मिशन को। यहाँ इसका एक इमेज भी दी गई है। तो साथियों, अब है टाइम टेस्ट क्वेश्चन का। मैंने दो टेस्ट क्वेश्चन आपके लिए रखे हैं जिनका आंसर आपको कमेंट करना है। तो फर्स्ट टेस्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पारंपरिक कारीगरों और शिल्पकारों के लिए 2023 में किस योजना को शुरू किया था? तो इसका भी राइट आंसर आप कमेंट करें। सेकंड टेस्ट क्वेश्चन है, स्कूलों को विकसित व उन्नत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने सितंबर 2022 में किस योजना को शुरू किया था? तो इसका भी राइट आंसर आप कमेंट करें। साथियों, वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करें, कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दें और कमेंट में सजेस्ट करें कि अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं तो आप कमेंट करें, हम उस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो प्रोवाइड करा देंगे। वीडियो को जितना हो सके अधिक से अधिक शेयर करिए और हमारे इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। आज की इस वीडियो में इस टॉपिक पर इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद।